ये गाइज कैसे आप उम्मीद करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ये जो आप देख रहे हैं इस बॉल को आप अपने फॉन में कैसे इनेवल कर पाएंगे वीडियो को एंड तक देखने वीडियो को बिल्क्नी भी श्किप नहीं करना है और अगर आप हमारे चैनल पर पहली वारा है तो प्लीज से चैनल को सब्सक्रेब करके मेल आइकन को प्रेस कर देना है So guys without any waste time let's go start video First of all यहाँ से आपको जाना है setting पर Next यहाँ से आपको थोड़ा सा scroll कर लेना है Next यहाँ से आपको मिल जाता है conversation tools तो इस पर आपको click कर देना है Next यहाँ से आपको assistive ball मिल जाती है इसको आपको click करना है और यहाँ से आपको इसे enable कर देना आपको यह dis enable मिलती है आप यहाँ से enable कर देना है और यहाँ से आपको इस setting को भी change कर पाएंगे इसलिकी one tap तो back है double tap recent task और touch and hold take screen control तो यहाँ से आप इसे change भी कर सकते हैं इस तरीके से यहाँ से कुछ और भी यहाँ पर लगा सकते हैं और one tap पर यहाँ पर आपको चेंज कर सकते हैं तो इस तरीके से आप अपने phone में quick ball assistive ball enable कर पाएंगे so guys आज की इस video में इतना है मिलते हैं एक next interesting video के साथ